नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Study For UPSC PCS channel में स्वागत है। सुबह से दूसरा वीडियो होगा ये। इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड कर दिया था जिसमें आज आर्टिकल डिस्कस किया है हम लोगों ने। आर्टिकल discussion का वीडियो मैंने इसलिए अलग कर दिया क्योंकि वो काफ़ी डिटेल वीडियो होता है और यकीन मानिए अगर आप उसको फॉलो नहीं करेंगे तो Bpsc mains में आपको अच्छा खासा दिक्कत होगा। Bpsc mains में और पीटी में इन दोनों के लिए न्यूज़पेपर जो जितना अच्छे से फॉलो करेगा उसको उतना ही ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। किसी भी एग्जाम को ले लें, अगर नए पैटर्न पर यूपीएससी को भी लेंगे तो उसमें भी आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा ये। इसलिए सुबह जो मैंने आर्टिकल डाला है और इस वीडियो को जो daily news discussion होगा, इन दोनों को अगर आपने कंबाइंड रूप से सब दिन फॉलो किया, हर दिन अपलोड होगा ये, तो आपका सिलेबस का बहुत बड़ा हिस्सा मैं यहीं से तैयार करवा दूंगा, ठीक ना। इसमें पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, हर चीज़ को हम लोग थोड़ा-थोड़ा डिस्कस करेंगे। जो भी करंट में टॉपिक होगा उन चीज़ों को हम लोग डिस्कस करते हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इसके साथ साथ हम इंस्टाग्राम पर भी मौजूद हैं, वहाँ पर भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। दो चैनल है इंस्टाग्राम पर, एक मेरा है और एक चैनल के नाम से है। दोनों में से किसी को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। कुछ भी डाउट होता है तो वहाँ पर आप मुझसे पूछ सकते हैं। इंतज़ार करते हैं, अ, इंतज़ार कीजिएगा रिप्लाई का, ज़रूर करता हूँ मैं। बहुत सारे मैसेज रहते हैं इसलिए समय लग जाता है कई बार रिप्लाई करने में। फेसबुक पर भी मौजूद हैं, वहाँ पर भी आप फॉलो कर सकते हैं। यूट्यूब पर स्टडी फॉर ज्ञान करके अपना चैनल है जिस पर आईआर का लेक्चर अपलोड होता है। भारत और मालदीव संबंध मैंने अपलोड कर दिया था जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। Telegram पर भी Study For UPSC PCS नाम से सर्च करेंगे तो आपको हमारा चैनल मिल जाएगा और साढ़े नौ हज़ार दस हज़ार के आसपास में करीब में वहाँ पर लोग जुड़े हुए हैं, आप भी जुड़ सकते हैं अपडेट के लिए। आज के जो न्यूज़ हैं उसमें बहुत सारे ऐसे न्यूज़ हैं जो आपके लिए ज्योग्राफी, हिस्ट्री सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो उन सब चीज़ों को आज डिस्कस करूंगा मैं और डिटेल में डिस्कस करूंगा, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। आर्टिकल डिस्कस कर चुका हूं तो न्यूज़ ही केवल डिस्कस करना है, फैक्ट ज़्यादा होंगे इसमें। जीएसटी काउंसिल एफर्म अट्ठाईस percent tax on online betting from October एक। जो ऑनलाइन बेटिंग होता है उस पर अट्ठाईस परसेंट का जीएसटी लगाया गया है। कितना परसेंट? तो अट्ठाईस परसेंट का जीएसटी लगाया गया है जीएसटी काउंसिल के द्वारा। तो जीएसटी काउंसिल क्या है और किस प्रकार से काम करती है, किस प्रकार से संघवाद को बढ़ावा देती है। संघवाद का तात्पर्य क्या है, ध्यानपूर्वक सुनिएगा, यही सब चीज़ें आपको आंसर राइटिंग में काम आएगी। संघवाद का तात्पर्य होता है कि जहाँ पर राज्य और जो केंद्र होते हैं ये मिलकर फैसले होते हैं, लेते हैं। केंद्र सरकार एक तरफा फैसले नहीं लेती है, थोप नहीं देती है अपना मुद्दा और अपना जो भी फैसला है वो राज्यों के ऊपर, बल्कि राज्यों की सहमति से जीएसटी काउंसिल में फैसले लिए जाते हैं। इसलिए जीएसटी काउंसिल में जो भी चीज़ें तय करती हैं, तय किया जाता है वो किस चीज़ को बढ़ावा देता है, तो संघवाद को बढ़ावा देता है। एक देश एक टैक्सेशन सिस्टम जो है उसको बढ़ावा देता है और राज्यों की सहमति से इस चीज़ को आगे बढ़ाया जाता है। तो ये चीज़ ध्यान में रहेगा आपको। तो अब जीएसटी काउंसिल के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं हम लोग। से ये भी आपसे ये भी सवाल पूछा जा सकता है कि ये बताओ कि जीएसटी काउंसिल जो है संवैधानिक बॉडी है या सांविधिक बॉडी है। सांविधिक का मतलब होता है वैसा बॉडी जिसका भारत के संविधान में जिक्र नहीं किया गया, सांविधिक।
और संवैधानिक का मतलब होता है वो बॉडी जिसका संविधान में जिक्र किया गया है। तो ये जीएसटी काउंसिल का भारत के संविधान में जिक्र है, आर्टिकल में इसका जिक्र है, तो इसलिए संवैधानिक बॉडी है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। ओके, 2016 में संसद के दोनों सदनों द्वारा संवैधानिक 122वां संशोधन विधेयक और 101वां संशोधन, ये विधेयक कौन सा था? तो 122वां संशोधन विधेयक था, लेकिन संशोधन कौन सा हुआ? तो 101वां संशोधन था। के बाद वस्तु और सेवा कर व्यवस्था को लागू किया गया, जीएसटी को लागू किया गया था। इसके बाद पंद्रह से अधिक भारतीय राज्यों ने अपने राज्य विधानसभाओं में इसकी पुष्टि की, जिसके बाद राष्ट्रपति ने अपनी सहमति दी थी। परिचय क्या है? तो जीएसटी परिषद केंद्र और राज्यों का एक संयुक्त मंच है, जिसमें केंद्र सरकार राज्य सरकारों के साथ मिलकर काम करती है और भारत में वस्तुओं के ऊपर टैक्सेशन कितना लगाया जाना चाहिए, कितना नहीं लगाना चाहिए, इन सभी चीज़ों पर डिटेल इसमें चर्चा होती है और उसके बाद से फैसले भी लिए जाते हैं। इसे राष्ट्रपति द्वारा संशोधित संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनासी ए वन के अनुसार स्थापित किया गया है। इसीलिए क्या है ये कि ये तो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, संवैधानिक बॉडी है ये, कौन सी? तो जीएसटी काउंसिल। ये चीज़ ध्यान में रहेगा। सदस्य कौन होते हैं? तो परिषद के सदस्यों में केंद्रीय वित्त मंत्री अध्यक्षता करते हैं। केंद्रीय के जो वित्त मंत्री होते हैं अध्यक्ष वही होते हैं। ओके, ये ध्यान में रहेगा। केंद्रीय राज्य मंत्री वित्त मंत्री भी शामिल हो सकते हैं। प्रत्येक राज्य वित्त या कराधान के प्रभारी मंत्री या किसी अन्य मंत्री को सदस्य के रूप में नामित किया जाता है। जैसे बिहार राज्य है तो बिहार के जो वित्त मंत्री होंगे वो शामिल होंगे, या बिहार के सरकार के द्वारा किसी एक व्यक्ति को उसमें नामित किया जाता है, नॉमिनेट किया जाता है कि हमारी तरफ से ये चर्चा करेंगे जीएसटी काउंसिल में। लेकिन होंगे सभी, सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के इसमें शामिल होते हैं, जहाँ जहाँ पर भी मंत्री प्रणाली है केंद्र शासित प्रदेश में वहाँ के लोग। ओके, कार्य क्या होता है इसका? परिषद अनुच्छेद दो सौ उनासी के अनुसार जीएसटी से संबंधित महत्वपूर्ण मुद्दों पर केंद्र और राज्यों को सिफारिश करने के लिए, जैसे वस्तु और सेवाओं पर जीएसटी, मॉडल जीएसटी कानून के अधीन छूट दी जाती है। जैसे कोई चीज़ अगर महंगा होता है जीएसटी लगाने के कारण, तो उसमें केवल केंद्र सरकार का दोष नहीं होता है, किसी राज्य का दोष नहीं होता है, बल्कि सबने मिलकर फैसला लिया होता है कि क्या करना है या क्या नहीं करना है। यह जीएसटी जीएसटी विभिन्न दर स्लैब पर भी निर्णय लेता है। स्लैब क्या होता है? जैसे 28 परसेंट का स्लैब है, 5 परसेंट का स्लैब है, आठ परसेंट का स्लैब है, तो इस पर भी फैसला कौन लेता है? तो जीएसटी परिषद ही इस पर भी फैसला लेती है। उदाहरण के लिए मंत्रियों के एक पैनल की अंतिम रिपोर्ट में कैसीनो, ऑनलाइन गेमिंग और घुड़दौड़ पर 28 परसेंट कर लगाने का सुझाव दिया गया है। तो ये सब जो कौन निर्णय लेगा, तो ये सब का सब जीएसटी परिषद के द्वारा, जीएसटी काउंसिल के द्वारा ही निर्णय लिया जाता है। जो मैं बोल रहा हूँ या जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसमें ऐसा तो नहीं है कोई कि इंग्लिश मीडियम के लिए बच्चों के लिए अलग होगा, उनको भी समझ में आ रहा होगा जीएसटी काउंसिल क्या होता है। बार बार तो मैं शब्द यूज कर ही रहा हूँ। एक तरह से अगर अंग्रेजी मीडियम के भी आप हैं तो कैसीनो ऑनलाइन गेमिंग को तो अंग्रेजी में वही बोलते हैं।
टैक्स को मैं कर बोल रहा हूँ, बस यही तो अंतर है। संवैधानिक को मैं कॉन्स्टिट्यूशनल तो बोल ही रहा हूँ, तो इत, इतना तो आप मैनेज कर सकते हैं मेरे हिसाब से। फिर भी अगर आपको दिक्कत होती है आप बताइएगा, मैं और सुधार करने की कोशिश करूँगा। हाल के घटनाक्रम क्या हुआ है? मई 2022 में सर्वोच्च न्यायालय के फैसले के बाद यह पहली बैठक थी पिछले साल। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि जीएसटी परिषद में सिफारिशें बाध्यकारी नहीं हैं। न्यायालय ने कहा कि संविधान का अनुच्छेद दो सौ छियालीस ए संसद और राज्य विधानसभाओं दोनों को जीएसटी पर कानून बनाने की एक साथ शक्ति देता है। कौन कौन बना सकते हैं? संसद और राज्य विधानसभा दोनों कानून बना सकते हैं जीएसटी परिषद पर। परिषद की सिफारिशें संघ और राज्यों को शामिल करने वाली वार्ता का परिणाम है। केरल और तमिलनाडु जैसे कुछ राज्यों ने इसका स्वागत किया, जो मानते हैं कि राज्य और अनुकूल सिफारिशों को स्वीकार करने में और अधिक लचीले होने चाहिए। और ये राज्य मानते हैं कि जीएसटी काउंसिल को और भी ज़्यादा लचीला होना चाहिए। केंद्र सरकार को थोड़ा सा ज़्यादा मत दिया गया है अपनी बातों को मनवाने का, वो भी मना किया गया है कि आ, आप इस तरह से नहीं मनवा सकते और ज़्यादा इसमें लचीलापन होना चाहिए था जीएसटी काउंसिल में। वस्तु सेवा कर क्या है ये तो पता ही होगा आपको। संविधान के 101वें अधिनियम के द्वारा, 101वें संशोधन के द्वारा 2016 में अमेंडमेंट के द्वारा इसको स्थापित किया गया था जीएसटी को। वन नेशन वन टैक्स के साथ पेश किया गया था। ये देश में अब तक का सबसे बड़ा अप्रत्यक्ष कर, इनडायरेक्ट टैक्सेज में सबसे बड़ा आज तक का रिफॉर्म था ये। इनडायरेक्ट टैक्सेज, डायरेक्ट टैक्सेज क्या होता है? डायरेक्ट टैक्सेज उसको कहा जाता है कि जिस व्यक्ति पर टैक्स लगाया जाता है वही उसको पे करता है, इसको कहा जाता है डायरेक्ट टैक्स। जैसे आप जो अगर कमाते होंगे तो आप जो आईटी रिटर्न फाइल करते हैं, जो इनकम टैक्स आप देते हैं, वो किसमें आता है? वो आता है डायरेक्ट टैक्सेस में। आप जो हाउस हाउस टैक्स देते हैं नगर निगम को, ये सब कुछ किसमें आता है? डायरेक्ट टैक्सेस में। कंपनी जो भारत सरकार को पे करती है वो किसमें आता है? डायरेक्ट टैक्सेस में। लेकिन जैसे आपने कोई सामान खरीदा, कौन सा सामान खरीदा, मान लीजिए आपने कुछ खाने का सामान खरीदा सौ रुपये का, इस पर जीएसटी लगा दस परसेंट, मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए ले रहा हूँ, और एक सौ दस रुपये आपको पे करना पड़ा। ये जो दस रुपये आपने एक्स्ट्रा पे किया, ये दरअसल पे किसको करना था? तो उस बेचने वाले को जिससे आपने सामान खरीदा है, यानी कि कराघात किसी और पर हुआ लेकिन पे किसी और को करना पड़ा, तो इसी को कहा जाता है इनडायरेक्ट टैक्सेज। यानी कि टैक्सेशन किसी और पर लगाया गया लेकिन पे कोई और कर रहा है, तो इसी को इनडायरेक्ट टैक्सेशन कहा जाता है। तो ये चीज़ ध्यान में रहेगा आपको। और डायरेक्ट टैक्सेशन का मतलब होता है आप पे कर लगाया गया है और आप ही पे करेंगे। ओके, जैसे इनकम टैक्स किस में आता है तो डायरेक्ट टैक्सेज में आते हैं, और जीएसटी किसमें आता है तो इनडायरेक्ट टैक्सेज में आते हैं। जीएसटी में उत्पाद शुल्क, मूल्यवर्धित कर, आ, सेवा कर, विलासिता कर जैसे अप्रत्यक्ष करों को सम्मिलित कर दिया गया। जीएसटी कर के व्यापक प्रभाव या कर के भार को कम करता है जो अंतिम उपभोक्ता पर भारित होता है। ओके, जीएसटी के अंतर्गत कर संरचना क्या है? उत्पाद शुल्क, सेवा कर आदि को कवर करने का केंद्रीय जीएसटी है, सीएसटी जिसको कहा जाता है, और वैट, लग्जरी टैक्स आदि को कवर करने के लिए राज्य जीएसटी है, एसजीएसटी जिसको कहा जाता है। अंतर्राज्यीय व्यापार, जैसे यूपी बिहार के बीच व्यापार हो रहा है तो इंटर गवर्नमेंटल स्टेट जो जीएसटी लगाया जाता है उसकी बात हो रही है यहाँ पर। ओके, आईजीएसटी स्वयं एक कर नहीं है, बल्कि राज्य और संघ के करों के समन्वय के लिए कर प्रणाली है। अभी कितने स्लैब हैं? तो अभी पाँच परसेंट, बारह परसेंट, अट्ठारह परसेंट और अट्ठाईस परसेंट का स्लैब है। और आ, किसी पर अगर जीएसटी लगता है तो, अगर किसी सामान पर जीएसटी नहीं लगता है तब तो कोई स्लैब है ही नहीं। जैसे मान लीजिए बिस्किट का पैकेट है तो उस पर पाँच परसेंट का अगर स्लैब है तो यानी पाँच परसेंट उस पर आपको कर देना पड़ सकता है। ये चीज़ ध्यान में रहेगा। तो जीएसटी परिषद और जीएसटी क्या है ये मैंने डिटेल में आपको समझा दिया है और ये ज़रूर ध्यान में रखिएगा। यहाँ से पीटी में सवाल यूपीएससी में पूछे गए हैं, आपसे भी पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हम लोग अगला न्यूज़ देखते हैं। अगला न्यूज़ जो है ये यूजीसी से संबंधित है और ये काफ़ी ज़्यादा डिटेल में है, इसलिए इसको ध्यान से सुनते जाइएगा। UGC to train over thousand teacher to teach Indian knowledge system, इसको कहा जाता है I K S, Indian knowledge system from degree level. और यूजीसी ने ट्रेन करना शुरू कर दिया। उसने लक्ष्य रखा है कि भारत के हर राज्य में कुछ न कुछ लोगों को ट्रेन किया जाएगा इंडियन नॉलेज सिस्टम। अब ये क्या होता है और सवाल आपसे क्या पूछा जाएगा मेंस में, मान लीजिए अगर पूछा जाता है तो कि इंडियन नॉलेज सिस्टम को बढ़ावा देने से क्या परिवर्तन देखे जा सकते हैं और क्यों इसकी ज़रूरत पड़ी है और क्या इसके बेनिफिट हैं, क्या इसके नुकसान हो सकते हैं, ये सब कुछ आपको पूछा जा सकता है मेंस एग्जामिनेशन में। पीटी एग्जाम में इसको इस तरह से पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन-कौन सी चीज़ें इंडियन नॉलेज सिस्टम से संबंधित हैं और उसमें तीन चार ऑप्शन आपको दे देगा, वेद, पुराण, दर्शन, इन सब चीज़ों के बारे में। तो देखिए क्या है, मैं यहीं से पढ़ूंगा इसको और तो कहीं से नहीं पढ़ूंगा। More than thousand university teachers across the country has are being equipped with a working understanding of Indian traditional culture and way of life to enable them to teach relevant courses on Indian knowledge system. जो अगले साल का देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि नेक्स्ट एकेडमिक सेशन जो होगा कौन सा, तो 2024-25 जो एकेडमिक सेशन शुरू होगा उसके बाद उसमें इंडियन नॉलेज सिस्टम यूनिवर्सिटी और कॉलेज में पढ़ाए जाएंगे। अब इंडियन नॉलेज सिस्टम है क्या, इसको भी समझेंगे हम लोग। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि यूजीसी जो है वो प्लान कर रही है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ कि university grants commission plan to make compulsory two credit courses given an overview of Indian culture and tradition in the first year of both UG and PG program. जो यूजी और पीजी प्रोग्राम का फर्स्ट ईयर होगा उसमें कंपलसरी दो ऐसे पेपर डाले जाएंगे जिसमें इंडियन कल्चर और ट्रेडिशन को आपको समझना पड़ेगा और उसका एग्ज़ाम पास करना पड़ेगा। तो स्टूडेंट के लिए जो डाला जाएगा तो उससे पहले टीचर्स को तो इसके बारे में नॉलेज होना चाहिए, तभी ये चीज़ पॉसिबल होगा। तो वही इसी कारण से टीचर्स को ट्रेंड किया जा रहा है। The Indian Knowledge System Division of the Ministry of Education told the Hindu, in fact, UGC intended to train 15 lakh teacher. UGC क्या सोच रही है कि 15 लाख टीचर को हम आने वाले समय में ट्रेंड करेंगे इंडियन नॉलेज सिस्टम और ट्रेडिशन को पढ़ाने के लिए। अब इसके अलग-अलग फैक्टर हैं, उन फैक्टर को ध्यान से सुनिएगा, वो पीटी में डायरेक्ट वहाँ से पूछा जा सकता है। क्या है?
The main area being covered as परंपरा। पहला कौन सा है? पहला है परंपरा, पहला है परंपरा। दूसरा है दृष्टि, दूसरा क्या है? दृष्टि। परंपरा का मतलब होता है ट्रेडिशन, दूसरा का मतलब देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, दृष्टि, यानी कि इसका मतलब क्या हो गया, पर्सपेक्टिव। दृष्टि का दूसरा फैक्टर कौन सा है इंडियन नॉलेज सिस्टम का, तो दूसरा है पर्सपेक्टिव। तीसरा है लौकिक प्रयोजन, यानी कि मॉडर्न रिलेवेंस, जो आज के दौर में इंडियन ट्रेडिशन और कल्चर, इंडियन नॉलेज सिस्टम का आज के दौर में क्या रिलेवेंस हो सकता है, वो इसका तीसरा फैक्टर है। ये आपको पता होना चाहिए। क्या बोला मैंने, पहला कौन सा था? पहला था परंपरा, यानी कि हमारा ट्रेडिशन क्या रहा है। दूसरा कौन सा है? दृष्टि। और तीसरा इसका कौन सा है? तो लौकिक प्रयोजन, यानी कि आज के दौर में रिलेवेंस इसका कितना ज़्यादा है। ओके, उसके बाद से देखिए modern relevance of ancient Indian knowledge system, जो भारत का पुराना हमारा नॉलेज सिस्टम था, वैदिक कल्चर था, आ, उसका आज के दौर में क्या रिलेवेंस है, वो क्या है। सबसे पहले तो वो क्या है, परंपरा क्या थी, उसका क्या मायने था और आज के दौर में उसको हम किस प्रकार से उपयोग कर सकते हैं। इन तीन चीज़ों पर इसमें फोकस किया गया। इन तीनों फैक्टर को आप ध्यान में रखेंगे, पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान में रखेंगे इसको। ओके, अगला देखिए क्या लिखा हुआ है, the six day training has been divided into four parts. तीन दिन का जो ट्रेनिंग होगा उसको चार भागों में बांटा गया है। और देखिए यहाँ पर लिखा हुआ स्पष्ट शब्दों में प्री फोर्टीन सेंचुरी वैदिक टेक्सेज, चौदहवीं शताब्दी से पहले 1400 यानी कि 1300 ईस्वी से पहले का जो वैदिक टेक्सेज हैं उन पर ध्यान दिया जाएगा इसमें। और फॉलोड बाय, देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, followed by philosophical foundation, philo-, philosophical foundation of I K S such as darshan, darshana जिसको बोलते हैं, वैदिक फिलोसफी, जो वैदिक फिलोसफी है, उपनिषद हैं जो हमारे, फिलोसफी जब भी आए तो वेद पर मत जाइएगा, फिलोसफी उपनिषद में है, जो हमारे देश के उपनिषद हैं, दर्शन है, उसके एजुकेशन की बात की जाएगी। Vocabulary lesson containing words with can not be translated such as karma and dharma. Okay, अगला देखिए क्या लिखा हुआ कि ये जो यूजीसी का डिसीजन है, UGC decision is in incline with the national education policy 2020, जो नया एजुकेशन पॉलिसी आया 2020 का, उससे संबंधित है यूजीसी का ये जो नया प्रोग्राम है वो। ओके, और इसमें कहा गया है कि इंडियन एंशियंट जो, अ, इंडिया, इंडिया का कंट्रीब्यूशन है हमारे देश के कल्चर में, एजुकेशन में, उसको शामिल करना चाहिए अब मुख्य धारा के एजुकेशन में। अब ये कतई ज़रूरी नहीं है कि हम यूरोप का इतिहास पढ़ें और अपना इतिहास नहीं पढ़ें। अपना इतिहास, वेद परंपरा, उपनिषद, ध्यान, दर्शन, इन चीज़ों को पढ़ना पड़ेगा। Six cities the I K S यानी कि Indian knowledge system calls has been establish under the education of education ministry to promote.
Interdisciplinary research on all aspect of I K S and preserve, preserve and disseminate छः शहरों में मुख्य रूप से किया जाएगा। सीधा सीधा से उस पर आ जाते हैं, बहुत सारा चीज़ लिखा रहता है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है नागपुर, चेन्नई, बनारस, श्रीनगर, गुवाहाटी और Delhi. Each covering the surrounding state. Training session are already over in the first four cities. देखिए चार शहरों में तो ट्रेनिंग सेशन शुरू हो चुका है, गुवाहाटी और दिल्ली में भी ट्रेनिंग सेशन शुरू नहीं हुआ है और इस महीने में शुरू हो जाएगा। तो इंडियन नॉलेज सिस्टम क्या है? जो पुराना वैदिक कल्चर था हमारा, पुराना तो वैदिक एजुकेशन का सिस्टम था जिसमें मैथमेटिक्स, दर्शन, फिलॉसफी हम लोग हर चीज़ पढ़ते थे, कोई ऐसा नहीं था केवल साहित्य पढ़ते थे। उसको फिर से हमारे कॉलेजों में शामिल किया जाएगा, यूजी और पीजी के कोर्सेज में यूजीसी शामिल करेगी। अगला जो टॉपिक है वो है कि आ, क्या है कि earthquake death toll to rise 2000। देखिए 2000 लोगों की मौत हो गई कहाँ पर, तो अफगानिस्तान में अर्थक्विक के कारण से मौत हो गई है। और ये कहाँ पर हुआ है, तो इस जगह का नाम ज़रूर ध्यान में रखिएगा। ये अफ़गानिस्तान का कौन सा इलाका है, तो देखिए रूरल जिंदा का इलाका है। और ये कहाँ पर है अफ़गानिस्तान में, तो ये अफ़गानिस्तान का वेस्टर्न भाग है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि वेस्टर्न अफ़गानिस्तान यानी कि पश्चिमी अफ़गानिस्तान के भाग में भूकंप आया है और उसके कारण से 2000 से ज़्यादा लोगों की मृत्यु हो गई। एक चीज़ और आपने देखा होगा, 6.3 का ही भूकंप था लेकिन 9 झटके इसके महसूस किए गए। कितने? 9। और अफ़गानिस्तान में भूकंप से हमेशा ज़्यादा लोगों की डेथ क्यों होती है? क्योंकि वहाँ जो घर बने होते हैं वो मिट्टी और पत्थर के बनाए जाते हैं, कोई वहाँ पर भूकंप रोधी घर नहीं बनाए जाते हैं। और जो अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, भारत का उत्तर का भारत है वो भूकंप जोन 5 के तहत में लगभग में आते हैं और यहाँ पर दुनिया के सबसे ख़तरनाक और सबसे अधिक भूकंप के जोन में आज शामिल है। अफ़गानिस्तान में चूँकि घर जो है वो मिट्टी और पत्थर के बने होते हैं, तो इसलिए थोड़ा सा भी झटका आता है तो पूरा घर भरभरा के गिर जाता है और पत्थर से लोग कुचल कर मर जाते हैं। पिछले कुछ दिन पहले भी पिछले साल भूकंप आया था इसी साल के शुरुआत में, जिसमें 8000 से 9000 लोगों की मृत्यु हो गई थी अफ़गानिस्तान में इसी कारण से। तो ये आप समझ सकते हैं। अब थोड़ा सा मैं कारण बता देता हूँ भूकंप का कारण क्या है, क्योंकि वो अगर आप नहीं समझेंगे। देखिए अफ़गानिस्तान का ये मैप है और इसी के पश्चिमी जो ये भाग है यहीं पर भूकंप का जोरदार झटका महसूस किया गया है। अफ़गानिस्तान का बॉर्डर किससे किससे लगता है तो ये देख लीजिए, यहाँ पर पाकिस्तान है, ये देखिए भारत के साथ ही बॉर्डर लगता है, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ईरान के साथ अफ़गानिस्तान का बॉर्डर लगता है। इसकी राजधानी वगैरह तो पता ही होगा आपको। और देखिए यही वो जोन है जहाँ पर ये जो यूरेशियन प्लेट है और ये भारतीय प्लेट हैं, ये दोनों यहाँ पर टकराते हैं और ये हिमालय का वो रीजन है जहाँ पर सबसे ज़्यादा भूकंप के झटके आपको देखने को मिलते हैं। इसलिए ये जो रीजन है हमेशा भूकंप जोन 5 में आता है। बिहार में उत्तरी बिहार, दिल्ली, उसके बाद से उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, नॉर्थ ईस्ट का पूरा भाग लगभग में, नेपाल, भूटान, सिक्किम, ये सब के सब किस में आते हैं तो भूकंप जोन 5 के तहत आते हैं। और दुनिया का सबसे ज़्यादा भूकंप और सबसे डेडली भूकंप इन इलाकों में देखने को मिलता है हमें।
क्यों मिलता है? क्योंकि यहाँ पर दो प्लेट मिल रहे हैं, दो महाद्वीपीय प्लेट, एक है इंडियन प्लेट, इंडियन ऑस्ट्रेलियाई प्लेट इसको कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इंडियन ऑस्ट्रेलियाई प्लेट। और दूसरा कौन सा है? देखिए इसी तरह से मिलता है। पहले भारत ऐसे ऐसे तैरते तैरते मेडागास्कर के पास से आकर ये जो यूरेशियन प्लेट था इससे टकराया, और इसी के टकराने के कारण किसका निर्माण हुआ था? तो हिमालय का निर्माण हुआ था। और आज भी ये निर्माण हो ही रहा है। नवीन बलित पर्वत है हिमालय, इसका निर्माण आज भी हो ही रहा है। और इसी कारण से हिमालय की हर कुछ साल में, सौ साल डेढ़ सौ साल में ऊंचाई थोड़ी सी बढ़ रही है। हिमालय की ऊंचाई थोड़ी सी बढ़ रही है। भारतीय प्लेट अभी भी यूरेशियन प्लेट की तरफ में खिसक ही रही है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, इस कारण से इस इलाके में सबसे डेडली भूकंप आते हैं। ओके, अगला कौन सा है? अगला है जो न्यूज़ आपके लिए वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला न्यूज़ कौन सा है? देखिए, ये जो बाइडन है, इन्होंने अपने यूएस के शिप और वॉर प्लेन सब कहाँ भेज दिया है? तो भूमध्य सागर में भेज दिया है। इजराइल और हमास का जो कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ है, बहुत ही डेडली कॉन्फ्लिक्ट हुआ है और बहुत सारे इजराइलियों की मृत्यु भी हो गई है। तो मैं आपको इसका एक बार मैप दिखा देता हूँ, और ये वीडियो आज अपलोड होगा दूसरे चैनल पर स्टडी फॉर ज्ञान पर, ये भी ध्यान में रखिएगा। मैं मैप दिखा देता हूँ इजराइल का आपको, क्योंकि वहाँ से सवाल पूछे जा सकते हैं। देखिए ये मैप है इजराइल का, ये इजराइल का इलाका है और यहीं पर ये गाजा पट्टी का इलाका है। कौन सा इलाका? तो गाजा पट्टी का दिखाता हूँ मैं। देखिए ये गाजा पट्टी है, यहीं से अटैक किया है हमास के आतंकवादियों ने। कहाँ पर? तो इजराइल में। वो यहाँ पर बैरियर तोड़कर घुस गए इजराइल के शहरों में और वहाँ से बच्चों महिलाओं को उठा उठा कर ले गए, उनको मारा, उनको नंगे घुमाया, उनको गोली मार दी। बहुत ही विभत्स तरीके के वीडियो सामने आ रहे हैं। तो यही वो गाजा का इलाका है और ये वेस्ट बैंक का इलाका। वेस्ट बैंक इसको क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पर डेड सी है, जिसको मृत सागर भी कहा जाता है। मृत सागर का पश्चिमी तट है, यहीं पर यरूशलेम है, जिसको लेकर विवाद है, जो आपको दूसरे वीडियो में आज डिटेल में मिल जाएगा। और यही वो भूमध्य सागर का भाग है जहाँ पर अमेरिका ने अपने वॉर प्लेन वगैरह भेजे हैं। भूमध्य सागर के तट पर ही इजराइल देश है। इजराइल का जो सीमा है वो किस किस के साथ लगती है? तो लेबनान के साथ लगती है, सीरिया के साथ लगती है। ये गोलन हाइट्स का इलाका है। उसके अलावा जॉर्डन के साथ सीमा लगती है इजराइल की और इजिप्ट के साथ सीमा लगती है। ये चीज़ ध्यान में रहेगा पूरा का पूरा। भूमध्य सागर के तट पर बसा हुआ इजराइल देश है। इजराइल का भी न्यूज़ मैंने कवर कर दिया। अब अगला है कि Indian air force unveil in new, देखिए भारतीय जो वायुसेना है उसने अपना नया झंडा अपनाया है। कितने सालों बाद? तो इक्यानवे एनिवर्सरी थी उसकी, तो इस पर नया झंडा अपनाया गया है जिस पर भारत का झंडा होगा और जो ब्रिटिश कॉलोनी वाला हमारा झंडा था इंडियन एयरफोर्स का, उसको हमने छोड़ दिया है। The chief of air staff chief marshal जो कौन है, Vivek Ram Chaudhari, on Sunday unveil new ensign for the force, जो एयरफोर्स के लिए नया झंडा है उसको उन्होंने दिखाया। और इस बार जो एयरफोर्स डे था आठ अगस्त को, उस दिन परेड कहाँ पर हुआ? तो ये प्रयागराज में परेड किया गया है इस बार। सामान्य तौर पर दिल्ली में होता था, लेकिन ये इस बार कहाँ पर किया गया है? तो प्रयागराज में परेड किया गया है। तो इतना बस ध्यान में रखिएगा, नया झंडा अपनाया गया है किसके द्वारा? तो एयरफोर्स के द्वारा। और पिछले साल इंडियन नेवी के द्वारा भी नया झंडा को अपनाया गया था। उनका जो झंडा होता है, उनका भी अपना एक फ्लैग होता है ना, उसको उन्होंने अपनाया है। तो ये ध्यान में रखिएगा, ये छोटा सा न्यूज़ था और आज का न्यूज़पेपर discussion यहीं पर समाप्त होता है। 21 मिनट का ही वीडियो है, इसीलिए मैंने आर्टिकल को अलग कर दिया ताकि आपको ऊपर बर्डन ना हो, दोनों को अलग अलग करके पढ़ें। इसमें फैक्ट ज़्यादा होगा, उसमें एनालिसिस ज़्यादा होगा। Okay, thank you so much आप सभी का वीडियो देखने के लिए।